पाठ कब आऊंगा वाचन करेंगे तो शुरू करते हैं अवंती ने एक छोटी सी रंगाई की दुकान खोली और गावासियों के लिए कपड़ा रंगना शुरू कर दिया सब लोग उसकी रंगाई की प्रशंसा करने लगे दीरे दीरे उसकी दुकान चल निकली अवंती की प्रशंसा सुनकर एक सेट को बहुत इर्शया महसूस होने लगी इर्शया मतलब जलन अवंती को परिशान करने के लिए वह सेट कपड़े का एक टुकड़ा लेकर अवंती की दुकान में जा पहुँचा दर्वाजे के अंदर घुषते ही सेट बुलंद आवाज में बोला अवंती जरा यह कपड़ा तो अच्छी तरह से रंग दो मैं देखना चाहता हूँ तुम्हारा हुनर कैसा है तुम्हारी काफी तारीफ सुनी थी इसलिए आया हूँ अवंती ने सेट जी से पूछा सेट जी इस कपड़े को आप किस रंग में रंगवाना चाहते हैं सेट ने कहा रंग रंग के बारे में मेरी कोई खास पसंद तो है नहीं पर मुझे हरा, पीला, सफेद, लाल, नारंगी, नीला, आसमानी, काला और बैंगनी रंग कताई अच्छे नहीं लगते समझे की नहीं अवंती ने जवाब दिया समझ गया हूँ, अच्छी तरह समझ गया हूँ मैं जरूर आपकी पसंद की रंगाई कर दूँगा अवंती ने सेठ का मनसूबा भाबते हुए उसके हास से कपड़े का टुकड़ा ले लिया मनसूबा मतलब उसका इरादा, उसकी क्या इच्छा थी ये जानते हुए सेठ ने खुश हो कर कहा अच्छा तो इसे लेने में किस दिन आउं अवंती ने कपड़े को अलमारी में बंद करके उसमें ताला लगा दिया और सेठ से बुला आप इसे लेने सोमवार, मंगलवार, बुद्धवार, ब्रेसपतवार, शुकरवार, शनीवार और रविवार को छोड़ कर किसी वीदे ना सकते हैं सेठ समझ गया कि उसकी चाला की उल्टी पड़ चुकी है मतलब यहांसे चले जाने में ही है अच्छा होगा कि मैं यहांसे चला जाओ फेर उस सेठ ने दोवारा अवंती की दुकान में घुसने की हिंबत नहीं की मतलब वो दुवारा नहीं आया तो यहीं पर पार्ट समापत होता है धन्यवाद आरेस्त्र पार्थी ने ये लिखा है धन्यवाद